जो गुजर गया है उसे पीछे मुड़कर कभी मत देखो, वरना जो आगे मिलने वाला है वो भी खत्म हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे हम 11 अगस्त के करंट अफेयर पर। और देखिए आज के वीडियो में टोटल हम 10 करंट अफेयर पर डिस्कस करेंगे और साथ ही इनकी स्पेशल फैक्ट को हम पूरे डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पांच क्वेश्चन अपडेट पूछेंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब भी देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान रखिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज करंट अफेयर की PDF link मिल जाएगी। और देखिए इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस के ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक करके इसको शेयर जरूर कर दीजिए ताकि और भी छात्र इस वीडियो को देख के इससे लाभ ले सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज करंट अफेयर्स को। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के करंट अफेयर्स में पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए कल के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न था कि हाल ही में किस देश ने भारत के साथ व्यापारिक संबंध समाप्त करने की घोषणा की है? तो देखिए ये देश आपका पाकिस्तान है। और दूसरा था कि हाल ही में किस देश ने भारत के साथ राजनयिक संबंध भी समाप्त करने की घोषणा की है? तो देखिए ये देश भी आपका पाकिस्तान ही है। और तीसरा था कि किस देश के द्वारा पाकिस्तानी डॉक्टरों की पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री यानी कि एमडी और एमएस की जो डिग्री है इसकी मान्यता रद्द करके उन्हें देश छोड़कर जाने के लिए कहा है। तो देखिए ये देश आपका है सऊदी अरब। सऊदी अरब में जो है जितने भी पाकिस्तानी डॉक्टर थे उन सभी की जो है डिग्रियां रद्द करके उनको भगा दिया अपने देश से। और चौथा था कि समझौता एक्सप्रेस ट्रेन जो है ये भारत और किस देश के बीच में चलाई जाती है? तो देखिए ये जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में चलाई जाती है। और इसके बारे में जो करेंट न्यूज़ है इसको आप परसों का वीडियो देख के रिवाइज कर लीजिएगा। और देखिए पांचवा था कि निम्नलिखित में से किस विंग कमांडर को वीर चक्र से सम्मानित किया जाएगा? तो देखिए इनका नाम है विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान और ये क्यों चर्चा में आया था आपको पता ही होगा। और देखिए आज करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के वृक्षारोपण महाकुंभ अभियान ने 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाने के बाद विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो देखिए ये अभियान आपका उत्तर प्रदेश राज्य का है। देखिए आपको डिटेल में बता देता हूँ इस न्यूज़ के बारे में। देखिए जो आपका 9 अगस्त का दिन था, ठीक है, तो 9 अगस्त 1942 में जो है भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी। और इस दिन को यादगार बनाने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सोचा कि इसको जो है हम किसी अनोखी तरीके से यादगार बनाएं। तो इसीलिए 9 अगस्त को इन्होंने जो है वृक्षारोपण महाकुंभ अभियान शुरू किया भारत छोड़ो आंदोलन की याद में। देखिए 2019 में हमने जो है भारत छोड़ो आंदोलन की 77वीं वर्षगांठ बनाई है। तो इस 77वीं वर्षगांठ के अवसर पर जो है इस वृक्षारोपण महाकुंभ अभियान को शुरू किया गया था उत्तर प्रदेश राज्य में। और इस दौरान जो है उत्तर प्रदेश राज्य में जो है टोटल 12.2 लाख स्थानों पर जो है कुल 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाए गए। तो देखिए 9 अगस्त को जो है इस वृक्षारोपण महाकुंभ अभियान के तहत जो है कुल 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाने का विश्व रिकॉर्ड तो बना ही उत्तर प्रदेश में, लेकिन इसके साथ में जो है निःशुल्क पौधे वितरण करने का भी एक विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। और कहाँ पे बनाया गया? देखिए उत्तर प्रदेश का एक जिला है प्रयागराज, ठीक है, जिसका पुराना नाम इलाहाबाद था। तो प्रयागराज में जो है केवल छः घंटों में कुल छिहत्तर हज़ार आठ सौ तेईस पौधे जो है मुफ्त में वितरित किए गए हैं, ठीक है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा जो है मुफ्त में पौधे वितरित करने का जो है रिकॉर्ड था, ठीक है।
तो ये जो है दुनिया में पौधे के वितरण का सबसे बड़ा जो है मुफ्त में वितरण का जो है रिकॉर्ड था अपने आप में। तो इसको आप याद रखिएगा दोनों रिकॉर्ड के बारे में कि जो आपका उत्तर प्रदेश राज्य है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है 9 अगस्त 2019 को वृक्षारोपण महाकुंभ अभियान के तहत जो है 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। और इसके साथ ही जो है यहाँ पर जो है केवल छः घंटे में छिहत्तर हज़ार आठ सौ तेईस पौधे जो है मुफ्त में बांटे गए और ये भी अपने आप में जो है एक विश्व रिकॉर्ड बन गया। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार शिशुओं और छोटे बच्चों के लिए स्तनपान के मामले में किस राज्य ने देश में पहला स्थान हासिल किया है? तो देखिए ये राज्य आपका मणिपुर है। देखिए आपको फिर से बता देता हूँ सरल शब्दों में। देखिए भारत के वर्तमान में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री कौन है? इनका नाम है हर्षवर्धन, ठीक है। और देखिए जो आप, जो आपके डॉक्टर हर्षवर्धन है, इन्होंने हाल ही में नई दिल्ली में स्तनपान पर अपनी एक रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत में जो है शिशुओं और छोटे बच्चों के लिए स्तनपान के मामले में जो आपका मणिपुर राज्य है ये पहले स्थान पर है। और देखिए बता दूं आपको इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि उत्तर प्रदेश, राजस्थान और बिहार जो है इस रिपोर्ट कार्ड में जो है यानी कि छोटे शिशुओं और छोटे बच्चों के लिए स्तनपान के मामले में जो है ये तीनों जो है सबसे पिछड़ी राज्य हैं, ये जो है अंतिम स्थान पर है, ठीक है। उत्तर प्रदेश, राजस्थान और बिहार, इसको आप याद रखेंगे। और देखिए तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में महाराष्ट्र के कोल्हापुर और सांगली जिलों में बाढ़ की स्थिति को कम करने में मदद के लिए कर्नाटक राज्य ने किस बांध से पाँच लाख क्यूसेक पानी छोड़ने की सहमति जो है व्यक्त की है? तो देखिए आपको बता दूं कि जो आपका अलमाटी बांध है, ठीक है, देखिए आपको सबसे पहले तो यही याद रखना है कि अलमाटी बांध जो है ये कहाँ पर स्थित है। देखिए जो आपका अलमाटी डैम यानी कि अलमाटी बांध है ये आपका जो है एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है जो कि कृष्णा नदी पर स्थित है नॉर्थ कर्नाटका में, ठीक है, यानी कि कर्नाटक में स्थित है आपका जो है अलमाटी बांध। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये अलमाटी बांध है ये कंप्लीट हुआ था बनकर जो है 2005 में। तो अभी इससे जुड़ी न्यूज़ क्या है, देखिए जो आपका ये अलमाटी बांध है इसको जो है हाल ही में कर्नाटक राज्य ने कहा है कि इसको जो है इसमें पानी का जो बहाव है इसको जो है और अधिक करेंगे ताकि पानी इसमें से निकले, वाटर लेवल कम हो। और इससे क्या होगा फ़ायदा, देखिए महाराष्ट्र के जो कोल्हापुर और सांगली जिले हैं, ठीक है, इनमें जो बाढ़ की स्थिति है इसमें जो है मदद मिलेगी कम करने में, यहाँ पे जो है बाढ़ की स्थिति यानी कि पानी की निकासी में जो है यहाँ पे सहायता मिलेगी। देखिए होता क्या है, कभी कभी जो है जैसे कुछ नेपाल की नदियाँ हैं ये उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती हैं, नेपाल में जानते हैं आपको पानी की कमी नहीं है, हिमालयी क्षेत्र है, तो वहाँ से कई सारी नदियाँ निकलती हैं हिमालय से, तो ये बहते बहते भारत में कई जगहों पर जो है वितरित होती हैं। तो होता क्या है, ये नेपाल जो है अपना पानी अचानक जब छोड़ता है तो पानी का बहाव काफ़ी तेज़ होता है और जो नहरें वगैरह हैं और नदियाँ ठीक है उनके किनारे किनारे वाले क्षेत्र हैं, ठीक है, ये बाढ़ प्रभावित हो जाते हैं। तो ऐसे ही क्या होगा, अगर हम यहाँ पे बीच में अगर कहीं डैम बना दें तो ये पानी आके यहाँ पे रुकेगा, वाटर लेवल काफ़ी बढ़ेगा और इन क्षेत्रों में जो है बाढ़ की स्थिति काफ़ी बढ़ जाएगी। तो यही स्थिति कुछ आपका जो है कर्नाटक राज्य में स्थित जो आपका ये कृष्णा रिवर में स्थित जो आपका ये अलमाटी डैम है, ठीक है। तो अब इस अलमाटी डैम से पानी खूब तेज़ी से छोड़ा जाएगा और यहाँ पे जो आपकी बाढ़ की स्थिति है इसमें जो है अब राहत मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको दिमाग में बनाए रखना है, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे दिमाग में एक लाइन में फीड कर लीजिए कि महाराष्ट्र के कोल्हापुर और सांगली जिलों में बाढ़ की स्थिति को कम करने में मदद के लिए जो है कर्नाटक राज्य ने अभी हाल ही में कर्नाटक के जो है अलमाटी बांध से पाँच लाख क्यूसेक पानी छोड़ने पर जो है सहमति व्यक्त की है।
और देखिए यहाँ पे आपको एक फैक्ट और याद रखना है, यहाँ पे महाराष्ट्र का नाम याद रखना है। देखिए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में देवेंद्र फडणवीस। और आपको बताना है आज कमेंट बॉक्स में कि महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है इस समय और महाराष्ट्र की राजधानी क्या है, ये दो चीज़ें कमेंट बॉक्स में बताइए। और देखिए चौथा प्रश्न है कि वर्तमान में राज्यसभा के सभापति कौन है? तो देखिए वर्तमान में जो राज्यसभा के सभापति हैं इनका नाम है एम वेंकैया नायडू। देखिए जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है, ये राज्यसभा का पदेन सभापति भी होता है। ये बेसिक फैक्ट इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। तो जो आपका भारत का उपराष्ट्रपति होता है ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और वर्तमान में एम वेंकैया नायडू जो है ये भारत के राज्यसभा के सभापति हैं। और इनसे जुड़ी न्यूज़ क्या है, देखिए अभी हाल ही में जो आपके एम वेंकैया नायडू जो है इन्होंने अभी हाल ही में भारतीय जनता पार्टी के राकेश सिन्हा को भारतीय प्रेस परिषद के सदस्य के रूप में नामित किया। तो ये अपॉइंटमेंट याद रखना है आपको कि जो आपके राकेश सिन्हा हैं इनको अभी हाल ही में भारतीय प्रेस परिषद के सदस्य के रूप में नामित किया गया है भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा। और पांचवा प्रश्न कि हाल ही में रिजर्व BANK ऑफ इंडिया ने किस फंड ट्रांसफर सुविधा का लाभ सात दिनों और 24 घंटे उपलब्ध कराने की घोषणा की है? तो देखिए ये फंड ट्रांसफर सुविधा आपकी है नेफ्ट, यानी कि नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। आपको फिर से बता दूं कि अभी हाल ही में रिजर्व BANK ऑफ इंडिया ने जो आपकी नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर सुविधा है, ठीक है, तो इसका लाभ जो है महीने के सातों दिन और 24 घंटे उपलब्ध कराने की घोषणा की है। यानी कि अब आप 24 घंटे जो है नेफ्ट की सुविधा से जो है पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी को भी, लेकिन इसकी भी एक लिमिट है। देखिए जो आपकी नेफ्ट प्रणाली है यानी कि नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र प्रणाली है, तो इसका उपयोग जो है केवल दो लाख रुपए तक के कोष का जो है हस्तांतरण यानी कि दो लाख रुपए के फंड के ट्रांसफ़र के लिए जो है किया जा सकता है। और छठा प्रश्न है कि रिजर्व BANK ऑफ इंडिया के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो देखिए वर्तमान में भारतीय रिजर्व BANK के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। देखिए जो छोटे एग्जाम्स हैं उनमें ऐसे ही बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आजकल मैं क्वेश्चन का थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज कर रहा हूँ ताकि एग्जामिनेशन के हिसाब से जो है बिल्कुल हूबहू क्वेश्चन आपको मिल जाए। और देखिए भारतीय रिजर्व BANK से जुड़ी न्यूज़ क्या है यहाँ पे, देखिए आपको बता दूं कि घरेलू और वैश्विक मांग में गिरावट के कारण जो आपका भारतीय रिजर्व BANK है इसने वित्त वर्ष 2019-20 में भारत की आर्थिक विकास दर को जो है छः दशमलव नौ फीसदी रहने का अनुमान जारी किया है। और देखिए आप बता दूं कि इसके अलावा जो आपका भारतीय रिजर्व BANK है इसने जो है वित्त वर्ष 2020-21 यानी कि अगले वित्तीय वर्ष की जो पहली तिमाही है इसके लिए जो आपकी जीडीपी की विकास दर है इसको सात दशमलव चार फीसदी रहने का अनुमान लगाया है। तो देखिए यहाँ पे आपको दो आंकड़े याद रखने हैं। देखिए आपको बता दूं कि जो आपका रिजर्व BANK ऑफ इंडिया है तो इसने जो है अपनी अपने आंकड़ों में बताया है कि 2019-20 में जो है जो भारत की आर्थिक विकास दर ये छः दशमलव नौ फीसदी रहेगी और अगले वित्तीय वर्ष यानी 2020-21 के वित्तीय वर्ष की जो पहली तिमाही रहेगी इसमें भारत की जीडीपी की विकास दर जो है सात दशमलव चार फीसदी रहेगी, ऐसा इसने अनुमान व्यक्त किया है। और सातवां प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व BANK ने वर्तमान में BANK रेट को कितने प्रतिशत रखा है? तो देखिए BANK रेट वर्तमान में जो है आपका पाँच दशमलव छः पाँच फीसदी है। देखिए ये जो आंकड़े मैं आपको दे रहा हूँ इसको आप नोट कर लीजिए, जितने भी आगामी परीक्षाएं ठीक है इनमें से जो है कोई ना कोई आंकड़ा पूछ लेगा। तो देखिए वर्तमान में रिजर्व BANK ऑफ इंडिया का जो BANK रेट है आपका ये है पाँच दशमलव छः पाँच फीसदी।
रेपो रेट आपका पाँच दशमलव चार शून्य प्रतिशत हो गया है। रिवर्स रेपो रेट जो है वर्तमान में पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। एम एस एफ यानी कि मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो है आपका पाँच दशमलव छः प्रतिशत है। और जो आपका सी आर आर यानी कि कैश रिजर्व रेशियो ये आपका चार प्रतिशत है। और जो आपका एस एल आर है, ठीक है, तो ये जो है आपका अट्ठारह दशमलव सात पाँच फीसदी है। तो ये आंकड़े आप हूबहू ऐसे स्क्रीनशॉट लेके नोट कर लीजिए। जितने भी जो आपके रिजर्व BANK के करंट रेट होते हैं ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो bank rate, repo rate, reverse repo rate, M S F, C R R और एस एल आर कितना है ये आप नोट कर लीजिए, ठीक है। और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता लेखिका टोनी मॉरिसन का निधन हो गया, वह किस देश की निवासी थी? तो देखिए जो आपकी टोनी मॉरिसन है ये जो है अमेरिका की निवासी थी और अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। देखिए जो आपकी टोनी मॉरिसन है, ठीक है, इनके बारे में याद रखिएगा कि ये एक जो है राइटर थी, ठीक है, और इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? अमेरिका में हुआ था, अमेरिका के लॉरेन ओहियो में। और इनका जन्म हुआ 18 फरवरी 1931 को हुआ था। तो डेट वगैरह नहीं पूछेगा, बस यही पूछेगा कि इस देश से कौन बिलोंग करता है, क्योंकि ये पॉपुलर व्यक्ति होते हैं, नोबेल प्राइज़ विनर्स हैं ये, तो इसलिए जो है इनका नाम एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो देखिए यहाँ पे फिर से बता दूँ आपको कि नोबेल पुरस्कार विजेता लेखिका टोनी मॉरिसन का हाल ही में निधन हो गया है और ये जो है अमेरिका से बिलोंग करती थी। और नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किस स्थान पर तीसरे अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रिक वाहन कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया? तो देखिए आपको बता दूं कि अभी हाल ही में हरियाणा के मानेसर में जो है तीसरे अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रिक वाहन कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। देखिए अभी हाल ही में हरियाणा के मानेसर में international centre for automotive technology यानी कि आई सी ए टी में जो है जो आपका ये तीसरा अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रिक वाहन कॉन्क्लेव था, इसका आयोजन किया गया। और देखिए इस कॉन्क्लेव का आयोजन जो है जो आपका आई सी ए टी है, ठीक है, यानी कि international centre for automotive technology है, तो इसके द्वारा इंडियन एनर्जी स्टोरेज अलायंस के साथ मिलकर जो है इलेक्ट्रिक मोबिलिटी के क्षेत्र में नए ट्रेंड और चुनौतियों पर फोकस करते हुए किया गया था। तो ये विशेष चीज़ आपको याद रखना है। और देखिए दसवां प्रश्न है कि हाल ही में बांग्लादेश में रहने वाले कितने रोहिंग्या शरणार्थियों को संयुक्त राष्ट्र उच्चायुक्त यानी कि यू एन एच सी आर के द्वारा पहचान पत्र जारी किया गया? तो देखिए इनकी टोटल संख्या पाँच लाख है। देखिए आपको फिर से बता दूं कि हाल ही में जो आपके बांग्लादेश में रहने वाले रोहिंग्या शरणार्थी हैं तो इनको संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त के यानी कि यू एन एच सी आर यानी कि United Nations High Commissioner for Refugee के द्वारा जो है पहचान पत्र जारी किया गया है। और इनकी टोटल संख्या कितनी है? पाँच लाख, ठीक है। और देखिए आपको बता दूं कि ये जो कार्ड है जो यू एन एच सी आर ने जो जारी किया है इन रोहिंग्या शरणार्थियों के लिए, तो इससे क्या फ़ायदा मिलेगा? देखिए देखिए इस पहचान पत्र से जो है म्यांमार में अपने घरों में लौटने के लिए जो आपके रोहिंग्या शरणार्थी हैं तो इनके अधिकार को स्थापित करने और सुरक्षित रखने में जो है मदद मिलेगी। और देखिए जो आपका यू एन एच सी आर यानी कि United Nations High Commissioner for Refugees है, ठीक है, तो ये क्या करता है, उंगलियों के निशान लेता है इस कार्ड को बनाने के लिए और आयरिस स्कैन करता है। जैसे जो आपका आधार कार्ड है कुछ इससे मिलता जुलता जो है डाटा कैप्चर करता है ये, मतलब बायोमेट्रिक डाटा यानी कि जियोमेट्रिक डाटा जो है ये कैप्चर करता है, जो कि प्रत्येक शरणार्थी की विशिष्ट पहचान के साथ साथ जो है अन्य महत्वपूर्ण जानकारी को सुरक्षित करता है। तो जैसे कि आपका आधार कार्ड है, कोई बच्चा अगर खो जा रहा है तो आधार कार्ड से हम क्या करते हैं, मतलब बच्चा अगर उसका आधार कार्ड बना है तो बच्चे की उंगली जो है मशीन पर टच कराते हैं, उसकी पूरी डिटेल आ जाती है। तो कुछ ऐसे ही ये कार्ड भी काम करेगा। तो यहाँ पे आपको पहले क्या रखना है, सबसे पहले कि अभी हाल ही में बांग्लादेश में रहने वाले टोटल पाँच लाख रोहिंग्या शरणार्थियों को जो है संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त के द्वारा जो है पहचान पत्र जारी किया गया है। ठीक है, ये नंबर याद रखना है पाँच लाख। तो और देखिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं United Nations High Commissioner for Refugees के बारे में। देखिए जो आपका U N H C R है, ठीक है, इसका मुख्यालय आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और U N H C R की स्थापना संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशंस के द्वारा चौदह दिसंबर उन्नीस सौ पचास में की गई थी। और वर्तमान में जो आपका U N H C R के हेड यानी कि हाई कमिश्नर हैं फिलिप्पो ग्रैंडी। तो U N H C R के बारे में ये पूरी डिटेल आपको याद रखनी है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर। हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट। देखिए आज के लिए आपके लिए पहला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय स्वदेशी व्यक्ति दिवस यानी कि International Day of World's Indigenous Peoples किस तिथि को मनाया जाता है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। और दूसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किस बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, इनका नाम बताइए। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में उरुग्वे के किस फुटबॉलर ने पेशेवर फुटबॉल से संन्यास ले लिया है, इनका नाम बताइए। और चौथा प्रश्न आपके लिए कि मणिपुर की नौ वर्षीय बच्ची का क्या नाम है जिसे हाल ही में मुख्यमंत्री ग्रीन मणिपुर मिशन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो इस बच्ची का नाम बताइए। पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बेसहारा गौवंश सहभागिता योजना शुरू की है, इस राज्य का नाम बताना है आपको और साथ ही इसकी डिटेल भी आपको बताना है। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के करंट अफेयर के साथ। तो वीडियो को भी लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का अपडेट आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए अगर आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सभी की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप जो है इन सबको ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.